भारत के Finance Ministry में काम करने वाला एक आडमी भारत की खूपिया जानकारिया पाकिस्तान भेज रहा था एक लड़की से वो चाट करता था और उसके जरीए G20 मीटिंग और कई एहम जानकारिया वो भेजता था आईए आपको ये पूरा केस डीटेल में बताते हैं Central Agency IB ने यानि Intelligence Bureau ने input दिया था कि वित्त मंत्राले में कॉंट्राक्ट पर काम करने वाला एक शक्स पाकिस्तान के लिए जासुसी कर रहा है इसी आरोप में गाजयबाद पुलस ने उस शक्स को गरफतार किया है लड़के का नाम नवीन पाल है इंजे टोडे से जड़े अर्विन दोजा के रिपोर्ट के मताबिक नवीन पाल सोशल मेडिया के जरिए अंजली नाम की एक लिड़की के संपर्क में आया वो से WhatsApp पर बात करने लगा WhatsApp का ये virtual number बरेली का था लेकिन बाद में पता चला कि कोई से पाकिस्तान के कराची से चला रहा था इस नमबर का IP आडरेस कराची का नवीन के mobile phone से वित्मंत्राले और G20 के दस्तावेज में मिले उन पर secret लिखा हुआ था नवीन पाल पर आरोप है कि उसने WhatsApp के जरीए भारत की कई खूफिया जानकारिया पाकिस्तान बेजी ले उसने कराची में वित्मंत्राले के कई जरूरी दस्तावेज भी बेजे इस मामले में अलवर की एक महिला भी IB के रेडार पर है उसके PTM से नवीन के अकाउंट में काफी पैसे ट्रांसफर हुए थे ऐसा ही एक मामला नवंबर 2022 याने के पिछले साल भी सामने आया था तब दिल्ली पुलिस ने वित्मंत्राले में काम करने वाले एक ड्राइवर को गरफतार किया था वो पैसो के बदले पाकस्तान को एहम जानकारिया और दस्तावीज भीज रहा था आज तक के रेपोर्ट के मताबिक वो ड्राइवर उनम शर्मा नाम के एक महिला से संपर्क में था महिला ने बताया था कि वो कॉलकाता में रहती है लेकिन बाद में पता चला कि महिला पाकस्तान की ISI एजेंट है ये भी बताया गया था कि ये मामला हनी ट्राप का हो सकता है अब इस मामले में जो भी अपडेट आएगा हम आप तक जरूर पहुँचाएंगे ये सारी जानकारी जुटाई थी मेरी साथी प्रग्याने मेरा नाम है सूनल देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए देखते रहिए दी ललन टो शुक्रिया